अगर आपको लगता होगा ना कि सुपरस्टार तो सुपरस्टार मतलब हमर है ठीक है? और उसन उसन सुपरस्टार तू कहाँ है तू किस बिल में तुम रहोगे ना, समझा देंगे, वक्त आ जाए। दिनेश लाल यादव हाथी मरेगा तो गईबा गाना, है? कि हाथी काहे मर गईल?
हम्म।
यहाँ बेटी निशा यादव की जिस प्रकार से हत्या की गई है तो कान में तेल डाल करके सो गए हो तो रगड़ेंगे ना हम, सुतने देंगे, कनवा में हूटर बजा के तुमको जगाएँगे हम। वो पागल में से सन्तोष रेणु यादव है। और तुमको जितना उखाड़ना होगा ना तो उखाड़ लिया, रगड़ के रख देंगे, नकिया रगड़ देंगे हम धरतिया में।
डरते नहीं हैं।
काहे डरेंगे? पब्लिक से हम चलते हैं, पब्लिक के लिए जान भी चला जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है।
नेता होता का बनिएगा आगे?
नेता, अरे नेता तो हम है ही हैं। आज दिनेश लाल यादव को स्टार कौन बनाया है? अहिर। हम हैं खांटी अहिर, ठीक है।
हाँ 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 हाँ।
हम दादा श्री कृष्ण के हम वंशज हैं और हमको ज़्यादा मक्खन हम खाते हैं, लपेटते नहीं हैं किसी बात में, ठीक है।
अच्छा जो है खर्रा खर्री।
हाँ, जो भी खर्रा खरी रहेगा। ये जो सुपरस्टार जो लोग जो हैं, ये अपने आप को इस लेवल पे लेकर के चले गए हैं।
हाँ हाँ हाँ
अपने आप को पब्लिक का जैसे लगता है कि मैं, जैसे बोलने के लिए तो बोल देते हैं कि पब्लिक मेरी भगवान है, ऐसा वैसा ऐसा वैसा, लेकिन इनके व्यवहार में वो दिखाई नहीं देता है।
हाँ। हाँ। आप देखना शुरू कर चुके हैं Public Station, मेरा नाम अमान है। इस वक्त हमारे साथ भोजपुरी के सुपरस्टार सं-, सन्तोष रेणु यादव जी हैं। हालांकि परिचय हमने दे दिया, लेकिन किसी प-, परिचय के मोहताज नहीं है। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। देखा जाए तो आप बहुत एग्रेसिव मोड में रहते हैं, मतलब एकदम हर टाइम एकदम मुंह नाक फुलैले लेते हैं। दि-, कभी दिनेश लाल यादव को कह देते हैं, कभी पवन सिंह को कह देते हैं। इतना गुस्सा क्यों इन दोनों से?
आप इतना बढ़िया से बात कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि हम मुँह नाक फुलाए हुए हैं?
नहीं, मतलब ये मुंह नाक मतलब दिल पर नहीं लीजिएगा, ये एक मतलब अपना स्टाइल है, देसीपन है कहने का।
देखिए, तो देसीपन तो देसीपन तो रहेगा ना।
हाँ
हम देखिए, हम हैं खांटी अहिर, ठीक है।
हाँ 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 हाँ।
हम दादा श्री कृष्ण के हम वंशज हैं और हमको ज़्यादा मक्खन हम खाते हैं, लपेटते नहीं हैं किसी बात में, ठीक है।
अच्छा जो है खर्रा खर्री।
हाँ, जो भी खर्रा खरी रहेगा।
हाँ।
हम देखते हैं, हम मोजा तोजा भी नहीं पहनते हैं ये सब विशेष।
हम्म, अच्छा
हम हम चप्पले उपले पर रगड़ देते हैं, ऐसे भी हम खाली पैर हम हम चलने लगते हैं।
अच्छा।
आपको विश्वास नहीं होगा, कभी जब हम गाड़ी उड़ी चलाएंगे ना, तब देखिएगा हम अपने ड्राइवर को बाएं वाला सीट पर बैठा देते हैं।
हाँ हाँ अच्छा।
जहाँ पर रेपुटेशन की बात हो जाए ना, हुआं पर ड्राइवर साहब को बोलते हैं कि अब आप आ जाइए सीट पर।
है। <laughs> अच्छा,
तो ये चलते कि जैसे बहुत सारे लोग ये भी बोलता है ना कि सन्तोष रेणु अपने से गाड़ी चलाता है, लेकिन उनको ये का पता है कि अरे ड्राइवर साहब भी तो एक इंसान है, वैसे उनका भी देह हाथ थकता है ना।
अपने से गाड़ी चला के आए। इंसान है, सही बात है।
तो हम बोलते हैं कि आप दो घंटा ढाई घंटा चलाइए, उसके बाद जैसे ही मियाज थके आप हमको बिल्कुल बोलिए कि हाँ हाँ बिना झिझक के बोलिए, अरे आप भी इंसान हैं, हम भी इंसान हैं।
हाँ हाँ, बिना झिझक कह दीजिए। हाँ हाँ,
तो हम उनको बोलते हैं कि ठीक है आप बाएं साइड में बैठ जाइए, हम कुछ दूर से, कुछ दूर तक हम खींच देते हैं।
खींच देते हैं।
तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये कमी हो गया है और इस चीज़ को हम कोशिश करते हैं कि इसको फुलफिल करते रहें साधारण तरीके से।
साधारण तरीके से मतलब अग, हाँ।
ये जो सुपरस्टार जो लोग जो हैं, ये अपने आप को इस लेवल पे लेकर के चले गए हैं।
हाँ। हाँ।
अपने आप को पब्लिक का जैसे लगता है कि मैं, जैसे बोलने के लिए तो बोल देते हैं कि पब्लिक मेरी भगवान है, ऐसा वैसा ऐसा वैसा, लेकिन इनके व्यवहार में वो दिखाई नहीं देता है।
हाँ हाँ। हाँ।
तो दिखाई नहीं देता है, वही मैं जिनको रगड़ते रहता हूँ।
किसके बारे में आप कह रहे हैं? किसको रगड़ते रहते हैं? एक बार क्लियर कर दीजिए।
अब आप ही बताइए कि किन के बारे में आप क्वेश्चन किए, किनको रगड़
आप, हम तो कह रहे हैं कि आप बार बार, हम तो शुरुआती में कहें कि एक, एक बार लाइव आप आए हुए थे तो दिनेश लाल यादव जी को आप कह रहे थे, हालांकि वो एक सांसद हैं,
नहीं अभी है नहीं, लड़े थे।
अभी है नहीं, लेकिन चुनाव लड़े थे, लड़े थे। पवन सिंह भी भोजपुरी के जाने माने सुपरस्टार है, आप उनके बारे में भी कहते रहते हैं, हमने तो नाम लिया ही है।
हम आपको क्या बोले कि हमारा सुपर स्टार और ढूपर स्टार से मतलब नहीं होता है, हमारा पब्लिक से मतलब है।
हाँ।
अगर आप पब्लिक के मुसीबत में साथ खड़े हैं तो हमारे लिए आप सुपरस्टार हैं, चाहे आप फिर कोई रहिए।
हाँ। जी। जी।
आप पब्लिक के मुसीबत में आप साथ साथ में खड़ा नहीं हैं तो आप कोई रहिए, हमारा लिए कुछो नहीं है।
हम्म।
आप कुछो नहीं चिन्हे, काहे चिन्हेंगे हम, काहे चिन्हेंगे?
किसी को नहीं चिनिएगा। हाँ।
हमको बनाने वाला कौन है? पब्लिक मेरा।
पब्लिक है।
तो पब्लिक के लिए तो हम तो लड़ेंगे ना।
जी।
आज दिनेश लाल यादव जैसे मैंने अखिलेश यादव के खिलाफ चुनाव लड़े, चुनाव लड़ना उनके संवैधानिक अधिकार थे, तो एक मानवीय कुछ कर्तव्य भी तो बनता है, हैं?
हम्म।
आप चुनाव लड़े, आपको अहिर समाज कुछ बोला विशेष नहीं बोला कि चलिए भाई चुनाव लड़ रहा है अच्छी बात है,
हम्म।
लेकिन आप जो चंदौली में जो घटना जो घटित हुआ है, चंदौली की बहन निशा यादव को
जी।
पुलिस के बेल्ट से पीट पीट करके मार दिया जाता है और साक्ष्य छुपाने के लिए उनकी डेड बॉडी को फांसी के फंदे पे लटका दिया जाता है, साड़ी से लपेट करके पंखा में लटका दिया जाता है।
हम्म।
जो वही तो हम कर रहे हैं ना, वही तो हम दिनेश लाल यादव से पूछना चाहते हैं कि क्यों ऐसा क्यों हुआ।
क्यों? जी। जी।
बीजेपी की सरकार है वहाँ पे, योगी आदित्यनाथ बाईकास्ट राजपूत हैं, और जो भी ऐसा घिनौना कार्य किए हैं जो लोग, वो दोनों को दोनों जो पुलिस अफसर हैं वो राजपूत हैं।
जी। जी। हाँ।
ये जाति जातिगत मानसिकता से प्रेरित होकर के कार्य किया गया है। तो दिनेश लाल यादव हाथी मरेगा तो गईबा गाना है कि हाथी काहे मर गईल।
हम्म।
यहाँ बेटी निशा यादव की जिस प्रकार से हत्या की गई है, तो कान में तेल डाल करके सो गए हो तो रगड़ेंगे ना हम, सुतने देंगे? कनवा में हूटर बजा के तुमको जगाएंगे हम। वो पागल में से सन्तोष रेणु यादव है। और तुमको जितना उखाड़ना होगा ना तो उखाड़ लिया, रगड़ के रख देंगे, नकिया रगड़ देंगे हम धरतिया में।
डरते नहीं हैं।
काहे डरेंगे? पब्लिक से हम चलते हैं, पब्लिक के लिए जान भी चला जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है।
नेता होता का बनिएगा आगे?
नेता, अरे नेता तो हम है ही हैं, तब नेता है ही हैं।
हाँ।
हम आपको क्या बोले कि जो चुनाव लड़ता है वही नेता होता है।
हर घर का शख्स जो अपने परिवार का लीड कर रहा है, जो अपने समाज का लीड कर रहा है, वो नेता है।
वो एक नेता है।
आप भी नेता हैं, हम भी नेता हैं। ये जो मीडिया वाले बंधु हैं, जो कैमरा कर रहे हैं, वो भी नेता हैं, हमारे पब्लिक नेता हैं, सब लोग नेता हैं। लेकिन यहाँ पे ये लोग, अभी तो मैं आदर्श मानता था ना, दिनेश लाल यादव जी को मैं आदर्श मानता था। मैं आज तक मैं सबको मैं आड़े आड़े हाथों लिया था, लेकिन दिनेश लाल यादव जी को नहीं लिया था।
आदर्श मानते नहीं लिए थे।
लेकिन बहन निशा यादव की, हमारी बेटी बहन की इस प्रकार से हत्या की जाएगी और आप राजनीति करोगे तो चुपचाप रह जाएंगे हम, हैं? आज दिनेश लाल यादव को स्टार कौन बनाया है? अहिर। और अहिर की इस तरीके से तुम अवहेलना करोगे तो बर्दाश्त नहीं करेंगे। मैं बोल रहा हूँ, सामने से बोल रहा हूँ, रगड़ के रख देंगे। अगर आपको लगता होगा ना कि सुपरस्टार, तो सुपरस्टार मतलब हमर हाई, ठीक है। और उसन उसन सुपर स्टार तू कहाँ है, तू किस बिल में तुम रहोगे ना, समझा देंगे, वक्त आ जाए।
चलिए, तो ये थे हमारे साथ अ, संतोष सन्तोष रेणु यादव जी। क्या कुछ कहा वीडियो में सुनिएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर हैं तो लाइक करिए, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर हैं तो सब्सक्राइब करिए। हाँ, इसी तरह की खबरों के साथ भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के जाने माने सुपरस्टार के साथ अगर आप इंटरव्यू देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और अगर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।